तो हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, आपको पता होगा सैमसंग का one U I two point five का अपडेट आ चुका है, जो कि बहुत सारे सैमसंग के मॉडल्स में आ चुका है, जो कि प्रीमियम फॉर्म से उसमें आ चुका है। S S twenty, S ten, Note, Galaxy Note ten, Note, Note twenty की सीरीज़ में ये अधिकतर अपडेट आ चुका है और एस नाइन की भी कुछ सीरीज़ में आ चुका है। तो अभी सब लोगों का क्वेश्चन यही है कि ये सैमसंग के छोटे सीरीज़ जो कि मिड रेंज वाले मोबाइल्स है उसमें आएगा या नहीं आएगा। तो दोस्तों अभी ये मैं आपको बता दूं, सैमसंग की तरफ से अभी ये कोई कंफर्मेशन नहीं आई है। फिर भी सैमसंग ने एक चीज़ कहा गया था कि ये जो, जो भी मेरे फ़ोन्स हैं या ए सीरीज़ या एम सीरीज़, जो भी ए सीरीज़ के लिए उन्होंने कहा गया था कि मैं इन पे तीन साल के लिए अपडेट दूंगा, मैं मतलब तीन साल तक अपडेट रेगुलरली दूंगा। तो उस हिसाब से देखा जाए तो गारंटी इसमें टू पॉइंट फाइव का अपडेट आ जाएगा, जो कि मेरा, आ, मेरा जो क्या ओपिनियन है ये लास्ट सितंबर तक आ सकता है या फिर अक्टूबर के स्टार्टिंग में आने का चल रहा है। तो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, आगे कुछ वेबसाइट्स के आपको स्क्रीनशॉट बताने वाला हूँ जहाँ पर लिखा गया है कि साफ-साफ कहा गया है कि कुछ वेबसाइट ने तो कंफर्मेशन किया है कि ये इन डिवाइसेस में आने वाला है, जिसकी लिस्ट भी बता दूंगा, और कुछ वेबसाइट ने ये कंफर्म किया है कि ये डिनाई कर दिया है कि सैमसंग की तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं आया है कि इन डिवाइसेस पे आने वाला है। बट सैमसंग ने अपने प्रीवियस जो कि उनकी वेबसाइट है वहाँ पर उन्होंने कहा था कि मैं तीन साल तक मेजर अपडेट दूंगा इन जो कि ए सीरीज़ मोबाइल्स में। तो उस हिसाब से लगता है कि टू पॉइंट फाइव का अपडेट जल्दी आ जाएगा सैमसंग A30s में, जो कि बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे हैं सैमसंग A30s में आएगा या नहीं आएगा। तो मेरा जो ओपिनियन है सैमसंग A30s में आ सकता है, बट कोई कंफर्मेशन नहीं है। अगर आएगा तो सितंबर एंड में या अक्टूबर के स्टार्टिंग में आ सकता है। तो दोस्तों आगे चलते हैं, मैं आपको स्क्रीनशॉट बता देता हूं और गूगल पे अगर आप सर्च करेंगे तो वहाँ भी आपको दिख जाएगा। बाकी सैमसंग की तरफ से कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं है, बाकी जो वीडियोस बना रहे हैं कि लोग बता रहे हैं आएगा, ऐसा कोई है नहीं, जो कि मैं भी आपको कंफर्मेशन करके बता रहा हूँ, कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं है। फिर भी एक ओपिनियन कहा जा सकता है कि हंड्रेड परसेंट आएगा, लाइक सितंबर एंड में या अक्टूबर की स्टार्टिंग में। तो आगे चलते हैं दोस्तों, मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech.
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट डला हुआ है, यहाँ पर मेनली लिखा भी हुआ है, अगर आप इसको पॉज करके पढ़ेंगे तो आपको वहाँ दिख जाएगा कि उन ए सीरीज़ और एम से में अभी सैमसंग ने कोई कंफर्ट नहीं, कंफर्मेशन नहीं दिया है, फिर भी आने के चांसेस हैं। तो आप इसको, मैंने तीन चार स्क्रीनशॉट लगाए हैं, आप इसको एक बार रीड करके देखिएगा दोस्तों। तो thank you.
में। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों तो please like share and comment जरूर करें, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया Subscribe करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।